हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Manan और मेरी चैनल की वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों को, ताकि उनको भी मेरे चैनल के बारे में पता चले और मेरे चैनल को ग्रो करने में मदद कर देना। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि एंशिएंट Egyptians ने pyramids कैसे बनाए। उस वक्त जब लाखों साल पहले कोई टूल वूल नहीं हुआ करते थे, कोई क्रेन जैसी टेक्नोलॉजी नहीं हुआ करती थी, तो इन्होंने भारी भारी पत्थर एक के ऊपर एक रख के कैसे बनाए, आइए समझते हैं इस वीडियो में। आपको इस वीडियो में समझ में आएगा कि पिरामिड कैसे बने और, और पिरामिड में क्या-क्या चीज़ें यूज़ हुई और कैसे कटाई हुई स्टोन्स की। तो शुरू करते हैं। तो फिर तो फिर चैलेंज नंबर वन ये था कि पिरामिड की ज़मीन को मार्क करना था ताकि वो बना सके। उस वक्त मार्किंग के लिए कोई कंपास ही नहीं हुआ करता था, तो फिर इन्होंने पोलार स्टार देख के बनाए, ये मार्किंग की पोलार स्टार्स देख के, ये क्योंकि उस समय कोई कंपास नहीं हुआ करते थे तो सिर्फ वही एक ज़रिया था पोलार स्टार्स की उससे मार्किंग की जाए। मार्किंग हो गई थी। अब चैलेंज नंबर टू ये था कि इन्होंने इतने बड़े बड़े पत्थर को काटा कैसे। ये एक ऐसा टूल हुआ करता था कि उसके आगे एक नुकीली सी, एक पैनी सी टिप हुई करती थी जो कॉपर की बनी हुई थी। उस वक्त खाली कॉपर की नहीं वो टूल बनी हुई थी, उसके साथ एक और केमिकल मिक्स किया गया था जिससे थोड़ी मजबूत बने, क्योंकि उस वक्त के इंजीनियर्स को भी पता था कि कॉपर बिल्कुल नरम होता है तो फिर वो पत्थर को काट नहीं पाएगा, तो इसलिए वही एक टूल था और उसके साथ कुछ केमिकल भी मिला रखे थे। और पत्थरों की कटाई ऐसे होती थी, उस टूल को फिर एक लकड़ी के पत्थर से ऐसे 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 करके मारा जाता था। फिर घंटों के मेहनत के बाद छोटे छोटे शेप्ड, छोटे छोटे शेप के पत्थर बनते थे कट के, और उसी से ही पिरामिड बने। अब चैलेंज नंबर थ्री के लिए था कि ज़मीन को लेवल कैसे किया जाए, क्योंकि अगर ज़मीन लेवल नहीं होगी तो इतने सारे पत्थरों की जो पिरामिड बनी है वो तो टूट ही जाएगी ऑब्वियसली, क्योंकि ये जो इतने सारे ट्वेंटी थ्री लाख जो स्टोन्स यूज़ होंगे उस पिरामिड में वो तो खड़े नहीं हो पाएँगे। तो लेवलिंग के लिए एक ऐसा टूल यूज़ किया जाता था। पहले पानी डाला जाता था, फिर एक ऐसा टूल था जो एक स्क्वायर शेप का था, नीचे से ऐसे डंडी थी और एक बीच में एक रस्सी लगी हुई थी और एक पत्थर उससे अटैच्ड था। अगर रस्सी बीच में आती और ज़मीन से टच होती मतलब वो ज़मीन परफेक्टली लेवल्ड है तो ऐसे करके इन्होंने ज़मीन भी लेवल कर दी। चैलेंज नंबर थ्री की लेवलिंग भी हो गई थी, मार्किंग भी हो गई थी और बस एक ही चीज़ पत, एक ही चीज़ रह रही थी जो एक्स, एक्सपर्ट्स अपने सिर जोड़ के लगे थे फाइंड आउट करने के लिए कि वो कैसे किया। वो वो थे पत्थरों को एक के ऊपर एक कैसे रखा। तो फिर उन, उन्होंने टॉप में लाने के लिए दो तरीके यूज़ किए होंगे। पहला स्पाइरल ट्रैक ऐसे स्पाइरल स्पाइरल करके ऊपर पत्थर लाए जाए और उधर ब्रिक्स लगाए जाए। अब आप सोच रहे होंगे कि मी उस वक्त टायर भी नहीं होंगे। हाँ जी हाँ उस वक्त टायर भी नहीं होंगे। तो इन्होंने ऐसे पत्थर ट्रांसपोर्ट किए थे कि एक लकड़ी का ऐसे प्लेटफॉर्म होता था और उसको रस्सी से खींचा जाता था और उसके ऊपर पत्थर भी ही होते थे। लेकिन सवाल ये था कि पत्थर लाए कहाँ से जाते थे? एक्चुअली तोरा में पत्थर थे पचास टन के। जी हाँ पचास टन के पत्थर उस पर लगाए गए थे और पचास टन के पत्थर तोड़ा से लाने जाने थे। अब ये थोड़ी प्रॉब्लम थी तो नाइल रिवर रिवर का फ़ायदा उठाया गया। Egypt जो उस वक्त के मजदूर थे, उन्होंने फ़ायदा उठाया नाइल रिवर का कि नाइल रिवर से कश्तियाँ लेकर जाए और उनके ऊपर पत्थर बाँध के और मजदूर भी होंगे, उसमें वो कश्तियाँ लेकर गीज़ा की बिल्डिंग साइड तक जाए तो ऐसे करके उन्होंने ये पत्थर उधर तक पहुँचाए और लोडिंग और अनलोडिंग में भी बहुत समय लगता था। अब एक और बाहर से इन्होंने एक और ढेर सारे पत्थर लगाए थे जो कि थे लाइम स्टोन। लाइम में स्टोन से pyramids कम चमकीले दिखते थे। और इन्होंने यहाँ तक कि नहीं, पिरामिड को पूरा ढका नहीं, इसमें छोटे छोटे होल्स किए, छोटे छोटे सुराग बनाए ताकि अंदर घुस घुस सके और अंदर ढेर सारे बड़े बड़े चेम्बर्स थे। जब एक्सपर्ट्स ने रोबोट भेजा और जब रोबोट जा ही रहा था, तभी उसके सामने एक लाइमस्टोन का एक स्लैब आ गया तो रोबोट वापस बाहर आ गया। फिर बाद में एक्सपर्ट्स ने उस पर ड्रिल लगाई और वापस अंदर भेजा। फिर उस रोबोट ने उस स्लैब पर छेद किया और फिर एक मिनी कैमरा लगा था उस ड्रिल में। तो जब जैसे ही वो मिनी कैमरा अंदर घुसा, तब उससे लाल रंग से कुछ चीज़ें लिखे हुए दिखी। हाँ ये चेम्बर जब मजदूर चेम्बर बना रहे थे, तब तब उन्होंने ये लाल रंग से पता नहीं कुछ लिख दिया और उसकी भाषा किसी को भी समझ में नहीं आ रही थी। अब अब फिर वैसे ही पता चल चुका था कि इसके अंदर आखिर है क्या। ये एक पिरामिड है, इसके इधर क्वींस चेम्बर और इधर किंग्स चेम्बर और इधर दोनों का ऐसे कनेक्टिंग पॉइंट। तो तो उधर पता लगा किंग्स चेम्बर में कि उन्होंने ग्रेनाइट से बना हुआ एक ताबूत देखा। ग्रेनाइट डायमंड के बाद सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल होता है, लेकिन एक्सपर्ट्स ने को ये चीज़ बड़ी शॉकिंग लगी कि ग्रेना ग्रेनाइट जब डायम हीरे से भी ये सख्त होता है तो फिर तो फिर उस वक्त के इंजीनियर्स ने इसको काटा कैसे होगा। एक्चुअली इंजीनियर्स ने इनको एक लकड़ी के फुट्टे की ही मदद से काटा होगा। एक लकड़ी की स्टिक थी जिसमें कोई दांत ही नहीं था और ऐसे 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 रगड़ा हाँ, तब जाके ऐसे पूरा ऐसे अच्छे से कटे और उसका ही ताबूत और जो अंदर के कंपार्टमेंट्स के जो अंदर थे कंपार्टमेंट्स भी ग्रेनाइट से बनाए थे। तो फिर कंपार्टमेंट्स ग्रेनाइट से बनाए थे, लेकिन ताबूत मिलने वही वो चीज़ नहीं थी। ताबूत ताबूत मिलने चीज़ नहीं थी। अभी और भी रास्ते जो छुपे हुए थे इस पिरामिड के अंदर। पिरामिड का हमें पता भी चल गया कि वो बनाया कैसे गया था और उसके टॉप में लाइमस्टोन भी कैसे लगाया हुआ था। लेकिन एक चीज़ एक चीज़ सता रही थी सबको सबको सता रही थी कि कि उसके अंदर के जो ऐसे सुराग थे उसको वो कैसे बनाया होगा। सुराग क्योंकि लाइमस्टोन के इतने बड़े बड़े जो पत्थर होंगे उसके बीच में कैसे सुराग बनाया होगा। एक उन्होंने तो फिर पता चला कि इन्होंने बीच से एक स्क्वायर जैसा टनल काट काट के काट काट के काट काट के ऐसे टनल्स बनाए थे।
कुछ फिर बाद में हम इसका पर्पस करते हैं कि पिरामिड किस पर्पस के लिए बने थे। एक्चुअली Egyptians को ये पता था कि इंसान को दफनाने के लिए ये pyramids बने हुए थे, क्योंकि ये Egyptians को ये लगता था कि ये मरने के बाद लाइफ ख़त्म नहीं हो जाती है। उन्हें उन्हें जब कोई अच्छी सोल आती है और भगवान उसे उसका पता चलता है तो फिर उसी मोटर कर देता है। तो फिर इसलिए इसके अंदर राजाओं की डेड बॉडीज छुप दफनाई रखी थी ताकि लेटर यूज़ के लिए काम आए। तो वो इसलिए इसलिए ये बनाए थे ये पिरामिड इस पर्पस के लिए। अब कुछ लोगों का ये मानना था कि एलियंस ने आके बनाए थे। अब ये ऑब्वियसली गलत है क्योंकि मेरे ओपिनियन से एलियंस तो तो हो ही नहीं सकते, लेकिन मेरे ओपिनियन से मैं बता सकता हूँ कि इन्होंने वैसे ही कुछ जुगाड़ लगा के कुछ तरीका अपनाया था जिससे पिरामिड बने। उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना और मेरा नोटिफिकेशन बेल दबाने दबा देना। और अगर आपको पसंद लगी तो फिर मेरे को कमेंट करना कि मुझे और किसके बारे में बनानी चाहिए। तब तक के लिए thank you, bye bye, until then see you next time.